हेलो दोस्तों, welcome to efficient learning world. तो आज हम अपने जूम ट्यूटोरियल में एक और भी टॉपिक कवर करने जा रहे हैं, जिसमें हम देखेंगे कि आखिर होस्ट जो है वो meeting कैसे स्टार्ट करता है, ठीक है, और वो अपने दूसरे जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको meeting का लिंक कैसे शेयर करता है ताकि वो भी उसकी meeting ज्वाइन कर सके, ठीक है। तो सबसे पहले आपने करना क्या है, अपने कंप्यूटर के ऊपर जूम इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, मेरे डेस्कटॉप पर है, ठीक है। अब मुझे सबसे पहले इसको ओपन करना है, ठीक है। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अब आपके पास कुछ इस तरह की विंडो आएगी, ठीक है। सबसे पहले आपने मेक श्योर करना है कि आपने साइन अप कर लिया और साइन इन कर लिया हो, ठीक है, यानी आपने अकाउंट बना लिया और रजिस्टर कर लिया और आपने साइन इन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने meeting अगर किसी ने और ने स्टार्ट की हुई है और आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप सिंपली ज्वाइन के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप अपनी खुद की meeting स्टार्ट करना चाहते हैं, यानी कि दूसरे जो पार्टिसिपेंट है वो आपकी meeting में शामिल हो, तो आप क्या करेंगे, न्यू meeting के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। मैं सिंपली न्यू meeting के ऊपर क्लिक करता हूँ, इसको क्लोज करता हूँ, अब ये मेरी meeting स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। कनेक्टिंग लिखा है। अब ये जो मेरी न्यू meeting है अब ये स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब ज्वाइन विद कंप्यूटर ऑडियो, ठीक है। अब ये मेरी न्यू meeting, ये मेरी meeting है, ठीक है। इसके अंदर होस्ट मैं हूँ और मैंने ये meeting स्टार्ट की है, ठीक है। और ये जो दूसरे पार्टिसिपेंट है अभी मैं उनको ऐड करना आपको सिखाऊंगा, ठीक है। अब मैं कुछ सेटिंग्स आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ये है म्यूट की ऑप्शन। म्यूट का मतलब है माइक म्यूट, माइक अनम्यूट, ठीक है। अगर आप माइक म्यूट कर देंगे तो इसका मतलब है कि आपकी आवाज़ दूसरे पार्टिसिपेंट्स को नहीं आएगी, ठीक है। अगर आप इसको अनम्यूट करेंगे तो इसका मतलब क्या है कि आपकी जो दूसरे पार्टिसिपेंट meeting के अंदर ऐड होंगे उनको आपकी आवाज़ आएगी, ठीक है। अगर आप स्टार्ट वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो आपके पार्टिसिपेंट हैं उनको आपकी वीडियो शो होगी, यानी आपका कैमरा ऑन हो जाएगा, ठीक है। और आप दूसरे जो पार्टिसिपेंट है वो आपकी वीडियो देखेंगे, ठीक है। अगर आप स्टार्ट वीडियो नहीं करेंगे तो इसका मतलब है आपका कैमरा ऑफ ही रहेगा, ठीक है। इसके बाद है सिक्योरिटी की ऑप्शन, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। पार्टिसिपेंट्स का मतलब क्या है, पार्टिसिपेंट्स का मतलब है जो जो आपकी इस meeting में शामिल है वो आपको नजर आ जाएगा, ठीक है। ये मैं इसको थोड़ा साइड पे कर लेता हूँ, ठीक है। पार्टिसिपेंट ये देखिए, इस वक्त सिर्फ एक ही पार्टिसिपेंट है जो कि मैं हूँ, क्योंकि मैंने ये meeting स्टार्ट किया, ठीक है, होस्ट मैं हूँ, ठीक है। अगर मैं किसी को इनवाइट करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इनवाइट के ऊपर क्लिक करूँगा, ठीक है। अब अगर मैंने कोई कॉन्टैक्ट्स पहले सेव किए हुए हैं या, यानी मेल के ऊपर सेव किए होंगे तो वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। मैं उनको कॉन्टैक्ट्स के ऊपर उनको जो meeting है उसका लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे कॉपी इनवाइट लिंक भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैंने किसी को ईमेल करना है तो आपके पास बाय डिफॉल्ट थ्री ऑप्शन होती हैं, डिफॉल्ट ईमेल, जी मेल या याहू मेल। आप किसी को भी मेल सेंड कर सकते हैं लिंक मेल के थ्रू। फॉर एग्जांपल अगर मैंने जीमेल से करना है, मैं सिंपली जीमेल के ऊपर क्लिक करूंगा। अब ये मेरे क्रोम के ऊपर जीमेल ओपन हो जाएगा, ठीक है। और वहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, किसी को भी meeting का लिंक जो है वो शेयर कर सकता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इसको क्लोज ही रखता हूँ, ठीक है। अच्छा, अगर आप मेल के ज़रिए नहीं करना चाहते, फॉर एग्जांपल आप व्हाट्सएप के ज़रिए करना चाहते हैं या फेसबुक के ज़रिए लिंक शेयर करके चाहते हैं कि आपके जो दूसरे पार्टिसिपेंट हैं वो आपकी meeting में ऐड हो जाए, तो आप क्या करेंगे, सिंपली इनवाइट लिंक की आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। आप यहाँ से भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, आप कॉपी लिंक के ऊपर करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप कॉपी लिंक करेंगे, अब ये देखिए invite link has been copy to clipboard, ठीक है। अब मेरा कॉपी हो चुका है। अब मैं फॉर एग्जाम्पल व्हाट्सएप के थ्रू किसी को शेयर करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, अब मैंने इसको साइड पर ले जाता हूँ, अब ये मैंने अपना क्रोम के ऊपर व्हाट्सएप ओपन कर लिया, ठीक है। ये मेरा ये मेरा व्हाट्सएप है, ठीक है, ये मेरे दोस्त का व्हाट्सएप है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने इसको भेजना है, अब ये उसकी स्क्रीन है, ये उसकी मोबाइल स्क्रीन है और इसको भी मैं अपना जो व्हाट्सएप है इसके ऊपर meeting का लिंक शेयर करूँगा, ठीक है। अब ये मेरा meeting का इसका व्हाट्सएप ओपन कर लिया मैंने, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अपने व्हाट्सएप से इसको भेजता हूँ meeting का लिंक। यहाँ पर मैंने कंट्रोल प्लस वी किया और मैंने इसके ऊपर क्या किया, इसको लिंक सेंड किया, ठीक है। अब उसके मोबाइल के ऊपर लिंक आ जाएगा, ठीक है। अभी हम देखते हैं उसके मोबाइल के ऊपर लिंक आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए उसको व्हाट्सएप पे मैसेज आ गया। अब मैं इसको ओपन करता हूँ तो ये मेरा पार्टिसिपेंट करेगा, ठीक है, जिसने meeting में ऐड होना है। ये मैं हूँ, ठीक है। मैंने अपने व्हाट्सएप के थ्रू उसको मैसेज किया है लिंक, ठीक है। अब वो क्या करेगा, वो सिंपली क्या करेगा, वो इस meeting के लिंक के ऊपर क्लिक करेगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरी meeting है, ठीक है, और ये मेरे दोस्त का व्हाट्सएप है, ठीक है। अब वो क्या करेगा, सबसे पहले उसको मेरी meeting में शामिल होने के लिए सिंपली जूम के ऊपर क्लिक करना होगा और या अगर उसके ऊपर जूम, उसके मोबाइल में जूम ऑलरेडी इंस्टॉल है तभी वो आ सकता है मेरी meeting में, ठीक है। अगर उसको जूम के ऊपर क्या करना होगा, सबसे पहले मोबाइल में जूम इंस्टॉल करना होगा, साइन अप करना होगा, साइन इन करना होगा, ठीक है। उसके बगैर वो मेरी meeting में इन शामिल नहीं हो सकता, ठीक है। मेरे मोबाइल के ऊपर, मेरे दोस्त के मोबाइल के ऊपर भी जूम ऑलरेडी इंस्टॉल है तो वो क्या करेगा, सिंपली जूम के ऊपर क्लिक करेगा और अभी यहाँ पर उसकी प्रिपेयरिंग meeting आ रही है, ठीक है। अब यहाँ पर उसको एक मैसेज शो होगा कि जब तक होस्ट नहीं कह देता तब तक आप meeting में नहीं आ सकते, ठीक है। यानी मेरी permission, without my permission any one participant can not be join my meeting, ठीक है। अब ये देखिए वेटिंग लॉबी में मुझे शो हो रहा है, ठीक है। इसका क्या मतलब है, अगर तो फॉर एग्जांपल ये स्टूडेंट है कोई और ये मिसबिहेव बहुत कर रहा है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको रिमूव कर दूंगा, यानी ये मेरी meeting में शामिल ही ना हो। अगर मैं चाहता हूँ कि नहीं यार इसको मैंने meeting में ऐड करना है तो मैं सिंपली ऐड कर एडमिट करूँगा। जब तक मैं एडमिट नहीं करूँगा ये मेरी meeting के अंदर शामिल नहीं हो सकता, ठीक है, ये ज्वाइन नहीं कर सकता। जैसे ही मैं एडमिट के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, अब इसको शो हो जाएगा, ठीक है। और इसका क्या मतलब है, ये मेरी meeting के अंदर शामिल हो जाएगा, ठीक है। ये मेरी meeting ज्वाइन कर लेगा और ये पार्टिसिपेंट में अभी शो होने लग जाएगा, ठीक है। ये मैं होस्ट हूँ और ये मेरा दोस्त जो है वो है, ठीक है। अब इसको साथ मैं क्या कर सकता हूँ, इसके साथ मैं अभी आपको दूसरी स्क्रीन पहले बताता हूँ। पहले मैं ये आपको ये बताता हूँ कि ये फॉर एग्जांपल शेयर स्क्रीन की ऑप्शन क्या है। शेयर स्क्रीन का मतलब क्या है, शेयर स्क्रीन का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आपने कुछ ओपन किया हुआ है, टैब्स ओपन किया हुआ है, ठीक है, नोटपैड ओपन किया हुआ है, ठीक है, ओबीएस स्टूडियो जो भी आपने ओपन किया हुआ है, तो अगर आप चाहते हैं उससे आप पढ़ाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके पार्टिसिपेंट्स को वो भी शो हो, तो आप क्या करेंगे, सिंपली उसके ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। आपने सिंपली शेयर स्क्रीन के ऊपर क्लिक करना है और आपसे पूछेगा कौन सी screenshare करनी है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं नोटपैड शेयर करता हूँ, ठीक है। मैं नोटपैड के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर शेयर करता हूँ, तो अब ये क्या होगा, मेरे पार्टिसिपेंट को भी वही शो हो रहा होगा, ठीक है। ये आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए मेरा ये वाला जो पार्टिसिपेंट है उसको भी यही शो हो रहा है, ठीक है। ये मैंने जो शेयर की हुई है स्क्रीन और उसको भी यही शो हो रही है। यानी कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं टीचर हूँ और मैं नोटपैड के ऊपर यहाँ पर कुछ पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो मेरे जो पार्टिसिपेंट है उसको भी वही शो होगा जो मैंने यहाँ पर लिख रहा हूँ, जो भी मैंने यहाँ पर शेयर किया हुआ है, ठीक है। अगर आप स्टॉप शेयर करना चाहते हैं, आप सिंपली स्टॉप शेयर के ऊपर क्लिक करेंगे। अब मेरे जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको ये जो स्क्रीन है वो शेयर नहीं होगी, ठीक है।
इसके अलावा मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं कुछ भी screenshare कर सकता हूँ, ठीक है, मैं नोटपैड अब क्लोज कर देता हूँ। इसके अलावा मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अपने पार्टिसिपेंट जो है यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये मेरी क्लास में कुछ स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, अब ये बहुत ज़्यादा मिसबिहेव कर रहे हैं और मैं इसको रिमूव करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इसके ऊपर क्या करूँगा, रिमूव कर दूँगा इसको, ठीक है। उससे पहले मैं एक और आपको चीज़ बता दूं, ये फॉर एग्जांपल अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने उनको नहीं समझ आ रही कि यार हमने कैसे माइक को म्यूट करना है या अनम्यूट करना है, ठीक है, उनके पीछे बैकग्राउंड की कोई आवाज़ें आ रही है, मैं चाहता हूँ सारे म्यूट हो जाएँ, तो मैं क्या करूँगा, म्यूट ऑल करूँगा, तो ये जो जितने भी मेरे पार्टिसिपेंट हो गए मेरी meeting के अंदर, वो तमाम के तमाम क्या होंगे, वो बोलते भी नहीं तो आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि वो क्या होंगे, म्यूट हो जाएंगे, ठीक है, कॉल ओवर इंटरनेट वो म्यूट हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अगर आप क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे म्यूट की मैंने आपको बता दी, all participant to unmute themselves, ठीक है, यहाँ पर येस, ठीक है। इसके अलावा क्या कर सकते हैं, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप उसको रिमूव कर सकते हैं meeting से, ठीक है, या आप उसको होस्ट बना सकते हैं, या उसका रीनेम कर सकते हैं, ठीक है, या आप उसको रिमूव कर सकते हैं। रिमूव का मतलब फॉर एग्जांपल ये स्टूडेंट है, मैं देख रहा हूँ कि ये बहुत ज़्यादा मिसबिहेव कर रहा है क्लास में, तो मैं इसको रिमूव करना चाहता हूँ, तो मैं जैसे इसको रिमूव करूँगा, ठीक है, वो मुझसे पूछेगा do you want to remove this participant, तो मैं रिमूव के ऊपर क्लिक करूंगा। अब ये मेरा जो, जो पार्टिसिपेंट है वो रिमूव हो जाएगा और उसको मैसेज शो होगा कि the host has removed you from this meeting, ठीक है, तो वो इस meeting से लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है, तो अब वो ज्वाइन नहीं कर सकता क्योंकि मैंने उसको meeting से रिमूव कर दिया, ठीक है। तो इस तरह हमने देखा आज मुख्तलिफ सेटिंग। अच्छा, आप meeting का अगर फॉर एग्जांपल किसी से meeting लिंक अगर वो नहीं कर पा रहा, ठीक है, अगर आप meeting लिंक के ज़रिए वो ज्वाइन नहीं कर पा रहा, तो आपको यहाँ पर ग्रीन कलर का साइन शो हो रहा है, ठीक है, आप meeting इन्फॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली अपने जो फॉर एग्जांपल व्हाट्सएप से ही आप उसको बता देंगे कि पार्टिसिपेंट आईडी है, ये meeting की आईडी है और ये जो है उसका पासकोड है, ठीक है, आप उसको पासकोड सेंड करेंगे, ठीक है, आपके पास यहाँ पर भी दिख रहा होगा पार्टिसिपेंट आईडी, यहाँ पे पासकोड दिख रहा होगा, ठीक है, न्यूमेरिक पासकोड होस्ट आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, उसको सिंपली अपने दोस्त को सेंड करेंगे पार्टिसिपेंट आईडी और क्या करेंगे, उसको अपना पासकोड बताएंगे और कहेंगे कि इस पासकोड से यानी इस आईडी के साथ आप meeting को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आप मेरे को तकरीबन मैंने तमाम चीज़ें बता दी हैं। अब रिकॉर्ड का भी मैं आपको बताता हूँ। रिकॉर्ड फॉर एग्जांपल मैं इस वक्त अपनी जो वीडियो है वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है, मैं अपनी कंप्यूटर की जो स्क्रीन है उसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अगर आप चाहते हैं तो आपने zoom के ऊपर ये meeting स्टार्ट की हुई है और आप उसको रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप सिंपली रिकॉर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है, वो आपसे पूछेगा कि आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। अनम्यूट माई सेल्फ करता हूँ, ठीक है। अब ये क्या करेगा, रिकॉर्डिंग साइड पे स्टार्ट कर देगा, ठीक है। आप इसके बाद क्या कर सकते हैं, रिकॉर्ड करके अपनी फॉर एग्जांपल ये आपकी क्लास है तो आप इसको रिकॉर्ड करके बाद में अपने किसी स्टूडेंट को सेंड कर सकते हैं जो क्लास के अंदर ज्वाइन नहीं कर पाया किसी इंटरनेट इशू की वजह से, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं इसको एंड कर देता हूँ, ठीक है, और ये मैं जो मेरी रिकॉर्डिंग है वो सेव हो गई है, ठीक है। अच्छा, तो आपको तकरीबन मैंने तमाम चीज़ें बता दी हैं, सेटिंग्स का बता दिया, meeting स्टार्ट कैसे करनी है, इन कॉपी लिंक करके दूसरों को लिंक कैसे सेंड करना है, ठीक है। अगर आप पार्ट, अच्छा फॉर एग्जांपल चैट का नहीं मैंने आपको बताया, चैट का मतलब ये है कि आप क्या करना चाहते हैं, अपने जितने भी आपकी meeting के अंदर पार्टिसिपेंट हैं अगर वो ऐड हैं तो आप क्या करेंगे, एवरीवन करेंगे, हेलो करेंगे, तो तमाम पार्टिसिपेंट जितने भी होंगे उनको ये आपका मैसेज हो जाएगा, ठीक है। अगर आप किसी स्पेसिफिक वन को करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। इस वक्त मेरी meeting में सिर्फ मैं ही हूँ, ठीक है, तो आप ये भी कर सकते हैं, ठीक है। इनवाइट लिंक, इनवाइट अदर पे ऊपर क्लिक करेंगे तो आप किसी को भी मेल कर सकते हैं लिंक, जिसके थ्रू वो आपकी meeting ज्वाइन कर सकेगा। शेयर स्क्रीन करेंगे तो आपको जो नज़र आ रहा है वो आपके जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको भी नज़र आएगा। शेयर स्टार्ट वीडियो करेंगे तो वीडियो ऑन हो जाएगी, म्यूट करेंगे तो आपकी आवाज़ दूसरों को नहीं जाएगी, अनम्यूट करेंगे तो आपकी आवाज़ दूसरों को जाएगी, ठीक है। सिक्योरिटी का भी इसी तरह कि आप क्या करना चाहते हैं, शेयर स्क्रीन सिर्फ मेरे पास ले। अच्छा, ये lock meeting के ऑप्शन भी आपको बता दूं। lock meeting का मतलब होता है अगर आप lock meeting के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो इसका मतलब कि क्या है, इसका मतलब ये है कि अब आपकी meeting के अंदर कोई भी ज्वाइन नहीं कर सकता, ठीक है। यानी अब आपके कोई भी लिंक के ऊपर क्लिक भी करेगा ना तो उसका ज्वाइन ही नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप lock meeting के ऊपर चेक कर देंगे तो वो कोई भी meeting ज्वाइन ही नहीं कर पाएगा, चाहे वो जितनी मर्जी लिंक के ऊपर क्लिक करता रहे, ठीक है। चैट का भी इसी तरह ऑप्शन है, अगर आप चैट के ऊपर अनचेक कर देंगे तो कोई मैसेज नहीं कर पाएगा, ठीक है। रीनेम अगर आप थेमसेल्फ करना चाहें तो आप अपने पार्टिसिपेंट को ऑप्शन देना चाहते हैं। सो आज की इस वीडियो में हमने देखा कि हम कैसे meeting स्टार्ट कर सकते हैं, उसका लिंक कैसे शेयर कर सकते हैं, gmail कैसे कर सकते हैं, शेयर स्क्रीन कैसे कर सकते हैं, माइक अनम्यूट कैसे कर सकते हैं, वीडियो कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, पार्टिसिपेंट को रिमूव कैसे कर सकते हैं, अनम्यूट कैसे कर सकते हैं, म्यूट सबको कैसे कर सकते हैं, ठीक है, और चैट कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, meeting की जो है वो रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं। So thanks for watching this video. अगर आप इसको इस वीडियो में किसी भी बात की समझ नहीं लगी तो प्लीज़ मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा।